नमस्कार, मैं यतिन वर्मा, राष्ट्रपति Rover, स्वागत करता हूं आप सबका हमारे YouTube channel scout guide academy पर। तो फ्रेंड्स, थंबनेल देखकर आपको पता लग गया होगा कि आज हम किस टॉपिक पर चर्चा करेंगे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप कंप्यूटर स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि 3 अक्टूबर 2024 को नेशनल हेडक्वार्टर द्वारा एक Circular जारी किया गया और Circular का नंबर है 188 oblique 2024। इस Circular में बताया गया है कि जो स्काउट गाइड Rover Ranger इस साल यानी कि 28 सितंबर 2024 को national level president scout guide rover ranger certificate examination या कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में अपीयर हुए थे, उस एग्ज़ाम की Answer Key जारी हो चुकी है। और साथ में ही बताया गया है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि Answer Key में जो आंसर बताया गया है वो गलत है और आपने जो क्वेश्चन का आंसर पुट किया है वो सही है, तो इसके रिगार्डिंग आप उस क्वेश्चन को Objection में डाल सकते हैं। और ये Objection पीरियड जो रहेगा वो रहेगा 4 अक्टूबर 2024 से लेकर 10 अक्टूबर 2024 तक। आप इसी टाइम पीरियड के बीच में आपका जो भी क्वेश्चन Objection के लिए है वो पुट कर सकते हैं। और Objection करते वक्त आपको उसके रिगार्डिंग अपना आंसर प्रूफ करने के लिए कोई भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट लगाना ज़रूरी है, जिससे ये जस्टिफाई हो सके कि आपने जो आंसर पुट किया है वो सही है। तो हम आज की इस वीडियो के अंदर आगे देखेंगे कैसे Answer Key को डाउनलोड करेंगे और कैसे अपने क्वेश्चंस को चेक करेंगे और साथ ही कैसे आप कोई भी क्वेश्चन का Objection कर सकते हैं और कैसे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट इसके साथ अटैच कर सकते हैं। तो हर एक स्टेप को हम पूरे विस्तार पूर्वक जानेंगे। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप ये देख रहे होंगे, यहाँ पे Circular में एक कॉलम दिया है जिसमें लिखा गया है click here for objection management. तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस सामने आएगा जहाँ से आप अपने लॉगिन डिटेल्स डालेंगे और आप पोर्टल पर लॉगिन करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने पोर्टल पर लॉगिन डिटेल्स फिल कर दी है, नीचे कैप्चा कोड भी फिल कर दिया है और अब हम क्लिक करेंगे लॉगिन पर। तो जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें आपको एक साइड दिख रहा है एप्लीकेशन डिटेल्स, जहाँ पर आपकी पूरी डिटेल्स इसमें दिखाई गई है। देन हम आगे आएंगे, लास्ट ऑप्शन जैसे कि आप देख रहे हैं कैंडिडेट रिस्पॉन्स। तो कैंडिडेट रिस्पॉन्स पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो नीचे एक लाइन लिखी हुई है जिसमें बताया गया है कि यहाँ पर जो क्लिक here के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो एग्ज़ाम दिया था 28 सितंबर को, उसके रिगार्डिंग Answer Key आपका जो रिस्पॉन्स है वो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्लिक here पर क्लिक करेंगे और अपना जो रिस्पॉन्स है या Answer Key है उसको डाउनलोड करेंगे। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने सेम जैसे आपने कंप्यूटर पे एग्ज़ाम दिया था वैसे ही इंटरफेस के साथ आपके सामने क्वेश्चंस आएंगे, देखेंगे, जिसमें आपको क्वेश्चन के नीचे दिख रहा होगा जो ग्रीन कलर का मार्क है वो तो है Answer Key का के हिसाब से करेक्ट आंसर, और इसके साथ ही सामने आप देखेंगे चूजन ऑप्शन का जो कॉलम है वहाँ पर आप देखेंगे जो आंसर आपने ऑप्ट किया है। तो जो आंसर एग्ज़ाम में आपने ऑप्ट किया है वो यहाँ पे आपको सामने चूजन ऑप्शन में दिखेगा और जो Answer Key का जो ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे ग्रीन कलर में दिखेगा। तो जैसा कि आपके सामने एक 19 नंबर क्वेश्चन दिख रहा है, जिस ये क्वेश्चन कह रहा है कि सूर्य नमस्कार का आठवां चरण क्या है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और जो Answer Key के हिसाब से इसमें जो करेक्ट आंसर बताया है वो ऑप्शन डी है, अधोमुख शीर्षासन। और जो यहाँ पे कैंडिडेट ने जो रिस्पॉन्स किया है वो उन्होंने चूज़ किया है ऑप्शन सी यानी कि पर्वतासन। तो इसके ये दोनों आंसर मतलब कि ऑप्शन सी और ऑप्शन डी दोनों सही है, तो हम इस क्वेश्चन को Objection करेंगे। और Objection करना कैसे है तो अब हम आगे नेक्स्ट स्टेप स्टेप से जानेंगे। जब आप Objection कर रहे होंगे तो आपको इस क्वेश्चन की क्वेश्चन आईडी ज़रूर ध्यान में रखें या कहीं नोट कर लें, ताकि जब आप Objection करेंगे तो आपको ये क्वेश्चन आईडी मेंशन करनी ज़रूरी है। तो इसलिए ये इसके क्वेश्चन आईडी है, इसको नोट कर लें। जब हम Objection करेंगे तो यहाँ पे क्वेश्चन आईडी मेंशन कर कर इसके रिगार्डिंग हम डॉक्यूमेंट लगाकर इसको Objection कर सकते हैं। और अब हम यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है या कॉलम दिख रहा है Objection फॉर्म का, इस पर क्लिक करेंगे और हम Objection करेंगे इस क्वेश्चन को। तो जैसे ही आप Objection फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ग्रीन लाइन पर एक लिखा हुआ आएगा click here to raise objection. तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो नया एक इंटरफेस आपके सामने आएगा। तो यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन बताए गए हैं कि कैसे कैसे आपको Objection करना है क्वेश्चन के रिगार्डिंग, तो आप इसे केयरफुली ध्यान से पढ़ें Objection करने से पहले। तो जब आप इसे पढ़ लेंगे तो आपके सामने ये जो आपके डिटेल्स ऑटोमेटिकली इसमें जनरेट हो जाएगी, जैसे कि एप्लीकेंट नेम, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, आप स्काउट गाइड या Rover Ranger जिस भी सेक्शन से उस वहाँ वो लिखा हुआ आ जाएगा। देन एग्ज़ाम की डेट, नीचे शिफ्ट, इसके नीचे जैसे कि आपको मैंने बताया था कि जो भी क्वेश्चन आपका Objection के लिए रहेगा तो उसकी क्वेश्चन आईडी ज़रूर आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ से हम क्वेश्चन आईडी सेलेक्ट करेंगे तो हमारी जो क्वेश्चन आईडी है वो है, तो जैसे कि आप देख रहे हैं हमने क्वेश्चन आईडी सेलेक्ट कर ली है। देन नीचे लिखा हुआ है कि आपने वो क्वेश्चन किस लैंग्वेज में आंसर किया है, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे हिंदी या इंग्लिश। तो जैसे कि आपने देखा कि वो क्वेश्चन हमारा हिंदी में था तो हम यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करेंगे। देन नीचे लिखा है नेचर ऑफ Objection, यहाँ पे आप देखेंगे कि आपका जो Objection कर रहे हैं तो वो किस नेचर का है, तो जैसे कि या तो वो इनकरेक्ट क्वेश्चन है, या आउट ऑफ syllabus पूछा गया है, या सभी ऑप्शन इनकरेक्ट है, या मल्टीपल करेक्ट आंसर्स है, या इनकरेक्ट Answer Key है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि उसका सी और डी दोनों आंसर सही है, तो इसलिए हम यहाँ पे मल्टीपल करेक्ट आंसर को सेलेक्ट करेंगे। देन नीचे कॉलम है कि करेक्ट ऑप्शन आईडी क्या है। जब आपने, अगर आप यहाँ देखेंगे इस क्वेश्चन के सामने क्वेश्चन की आईडी तो ये ऊपर दी गई है, नीचे इसमें दी गई है ऑप्शन आईडी, यानी कि ऑप्शन वन की जो आईडी है वो ये है, ऑप्शन टू की आईडी, ऑप्शन थ्री की आईडी, ऑप्शन फोर की आईडी। तो जैसे कि हमने यहाँ पे मल्टीपल करेक्ट ऑप्शन का सेलेक्ट किया है, तो हम यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शंस हैं जैसे कि option C and option D, तो दोनों के क्वेश्चन है, दोनों की ऑप्शन आईडी हम यहाँ मेंशन करेंगे। तो हमने यहाँ पे करेक्ट ऑप्शंस की आईडी यहाँ मेंशन कर दी है। तो जैसे कि आप देख रहे थे कि हमारा जो ऑप्शन वो सी और डी दोनों सही थे, तो दोनों ऑप्शन की आईडी हमने यहाँ मेंशन कर दी। देन यहाँ पे नीचे लिखा है do you want to add remarks, then यहाँ पे येस करेंगे और यहाँ पे आप टाइप करेंगे कि आपको जो ऑप्शन है वो सही है, क्या आप उसके क्वेश्चन के बारे में बताना चाहेंगे, तो यहाँ पे आप वो सब कुछ रिमार्क देंगे। तो हमने यहाँ मेंशन कर दिया है कि जो ऊपर हमने क्वेश्चन आईडी मेंशन की है तो उसके regarding option C and option D दोनों करेक्ट है। देन हम नीचे आएंगे तो देखेंगे कि कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना ज़रूरी है जिससे कि कंफर्म हो सके कि हमने ये जो Objection किया है वो जस्टिफाई है। तो हमारे Objection को जस्टिफाई करने के लिए कोई भी supporting document, authentic supporting document हम यहाँ अपलोड करेंगे। तो अब हम क्लिक here to upload पे क्लिक करेंगे। देन आपके सामने ऊपर दिख रहा होगा कि डॉक्यूमेंट वन टू थ्री फोर एंड फाइव, मतलब कि आप जो भी क्वेश्चन Objection कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग मैक्सिमम फाइव डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। और नीचे यहाँ पे बताया गया है कि जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं वो पीडीएफ, जेपीजी या जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए, जिसका मैक्सिमम साइज फोर हंड्रेड के बी तक हो। तो अब हम क्लिक करेंगे ड्रॉप फाइल्स here पर। तो जैसा कि अब आप देख रहे हैं हमने यहाँ पे दो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिए, जैसे कि डॉक्यूमेंट वन एक अपलोड किया है और डॉक्यूमेंट टू अपलोड किया है। तो हमारा जो क्वेश्चन का Objection है तो उसके रिगार्डिंग दो डॉक्यूमेंट हमने अपलोड किए हैं। और देन हम क्लिक करेंगे क्लोज पे। देन रीचेक करने के लिए कि आपके डॉक्यूमेंट अपलोड हुए या नहीं हुए, तो इस पर दोबारा क्लिक करके देख सकते हैं कि document one uploaded, document two uploaded. Then दोबारा क्लोज पे क्लिक करेंगे और अब हम लास्ट में सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ताकि हमारा जो Objection है वो सबमिट हो जाए। देन ऊपर कंफर्मेशन मांगा गया है कि are you sure you want to submit the form, then okay पे क्लिक करेंगे।
तो जैसे ही आप ओके पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ नया इंटरफेस आएगा जिसमें दिखाया गया है Objection डिटेल्स के बारे में। तो आपने जो Objection किया उसमें क्लियरली बताया है कि कि आंसर किस लैंग्वेज में था, क्वेश्चन की आईडी क्या है, नेचर क्या है Objection का, multiple correct answers, then correct option क्या क्या है, वो दोनों ऑप्शन की आईडी हमने यहाँ मेंशन कर दी है। रीमार्क्स भी हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है और हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो भी हमने अटैच कर दिया है, जैसे कि आप ये नीचे देख रहे हैं डॉक्यूमेंट वन एंड डॉक्यूमेंट टू। तो ऐसे आप Answer Key को डाउनलोड करके अपने मार्क्स, मतलब कि आपके कितने क्वेश्चन सही हैं वो देख सकते हैं और साथ में आप देख सकते हैं कि आपका जो भी क्वेश्चन लगता है कि Objection करने के लायक है या आपको लगता है कि जो Answer Key में कुछ एरर है या गलत ऑप्शन दिया गया है या क्वेश्चन ही गलत है और आपने जो आंसर पुट किया है वो सही है, तो इसके रिगार्डिंग आप इसी स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप अपने क्वेश्चन को Objection में डाल सकते हैं। और ध्यान रहे कि आप मैक्सिमम फाइव सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं आपके क्वेश्चन के रिगार्डिंग।